So hello everyone, this is Lavesh, welcome to the channel. तो आज की वीडियो में मैं अपना DSAP 20 कोर्स कंटिन्यू करने वाला हूँ। जिसको DSAP 20 कोर्स नहीं पता है तो वो DSAP 20 कोर्स की पहली वीडियो देख सकता है। प्लेलिस्ट का पूरा लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ये लेक्चर टू है बेसिकली, जिसमें हम पैटर्न वन कर रहे हैं। हमने Binary Search पढ़ चुके हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि Binary Search पढ़ने के बाद Binary Search किन किन क्वेश्चन में लग सकती है, उसका कंसेप्ट किन किन क्वेश्चन में लग सकता है। तो आज का क्वेश्चन है search in a rotated sorted array, जहां पर आपको डायरेक्टली देख के पता नहीं लग रहा होगा Binary Search लग रही है, पर Binary Search लग रही है। तो यहाँ पर मैंने लिंक दे रखा है लीट कोड का, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, इस क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो मैं आपको समझाता हूँ। तो binary search pattern one DSAP 20 lecture two search in a rotated sorted array. तो यहाँ पर हमें एक एरे गिवन है। लेट सपोज करते हैं कि अगर हमारे पास नॉर्मल सॉर्टेड एरे होता है तो नॉर्मल सॉर्टेड एरे कैसे है, two three one two three four five six, ये नॉर्मल सॉर्टेड एरे है। अब हमने क्या कर दिया, इसको रोटेट कर दिया है, मतलब कि वन टू को हमने क्या कर दिया है, लेफ्ट पार्ट से उठाकर हमने राइट पार्ट में यहाँ पर शिफ्ट कर दिया है। तो हमारा एरे पता है क्या है, हमारा एरे है three four five six one two. तो हमें ये वाला एरे गिवन होगा, इसे ही बोला है रोटेटेड सॉर्टेड एरे। और हमें एक एलिमेंट गिवन होगा, लेट सपोज करते हैं वो गिवन है वन, तो हमें इस वन एलिमेंट को ढूंढना है, ठीक है। तो हम इसको कैसे कर सकते हैं, इसकी मैं इंडेक्सिंग भी कर देता हूँ। इंडेक्सिंग हम करेंगे थोड़े अलग कलर से, जीरो वन टू थ्री फोर और फाइव। और अब अब देखो, अब इसे लीनियर सर्च से कर सकते हैं, क्योंकि बेसिकली हमें इसमें सर्चिंग ही करनी है कि भाई एलिमेंट प्रेजेंट है कि नहीं है। अगर एलिमेंट प्रेजेंट है तो उसका इंडेक्स रिटर्न कर दो, अदरवाइज अगर एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है तो माइनस वन रिटर्न कर दो। तो हम लीनियर सर्च लगा सकते हैं, उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी बिग ऑफ एन। पर इसे Binary Search से कैसे सॉल्व कर सकते हैं, मेन मुद्दा ये है, क्योंकि Binary Search में तो पूरा एरे सॉर्टेड होता है, यहाँ पर तो पूरा एरे सॉर्टेड नहीं है। तो हम क्या करने वाले हैं, जैसे जैसे Binary Search में हम शुरुआत करते थे ना, वैसे वैसे यहाँ पर शुरुआत करेंगे। Binary Search में हम क्या करते थे, एक पॉइंटर रखते थे स्टार्ट जो कि एक्सट्रीम लेफ्ट पे रहता था, और एक पॉइंटर रखते थे एंड जो कि एक्सट्रीम राइट पे रहता था, बराबर। फिर हम क्या करते थे, start plus end by two से हम मिडल एलिमेंट निकालते थे। इसमें भी हम मिडल एलिमेंट निकाल लेंगे, तो zero plus five divided by two which is two, तो मिडल एलिमेंट यहाँ पर हो जाएगा। अब देखो, जब हमारे पास Binary Search होता था तो Binary Search हम कैसे लगाए थे, Binary Search हम ऐसे लगाते थे कि Binary Search में क्या होता था, जैसे पूरा एरे सॉर्टेड है हमारे पास फोर फाइव, ये हमारे पास स्टार्टिंग इंडेक्स होता था, ये हमारे पास एंडिंग इंडेक्स होता था, ये हमारे पास मिडल एलिमेंट है। तो अगर हमारे पास टारगेट टू है, हम सोचते थे भाई पूरा एरे सॉर्टेड है, अब जो मिडल एलिमेंट है वो बड़ा है, मतलब टारगेट टारगेट उससे छोटा है, तो इससे छोटे एलिमेंट यहीं पर प्रेजेंट है। तो अगर टारगेट इस एरे में प्रेजेंट होगा तो ऑब्वियसली हमें इस इधर तो आंसर नहीं मिलेगा, तो इस पार्ट को हम डिस्कार्ड कर कर एंड को ले आते थे यहाँ पर।
तो आप देख रहे हो हम उस पार्ट की तरफ जाते थे जो पार्ट सॉर्टेड होता था। यहाँ पर हम सॉर्टेड एरे का कुछ कुछ लाभ उठाते थे, पर यहाँ पर आप देख सकते हो कि राइट वाला पार्ट सॉर्टेड नहीं है, फाइव सिक्स वन टू सॉर्टेड नहीं है, पर लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है। तो हमें लेफ्ट वाले पार्ट जो सॉर्टेड है उसका ही हमें फायदा उठाना है और हमें देखना है कि हम लेफ्ट शिफ्ट कर सकते हैं या फिर राइट शिफ्ट कर सकते हैं। बेसिकली हमें यही देखना है। तो Binary Search में हम बेसिकली दो चीजें करते हैं, अगर एलिमेंट मिल गया तो यहीं से रिटर्न हो जाओ। तो पहली कंडीशन है एलिमेंट मिल गया, इफ वी फाउंड एलिमेंट, तो वो तो इस वाले क्वेश्चन में भी सेम रहेगा कि भाई एलिमेंट मिल गया, अगर मिडल एलिमेंट ही हमारे पास टारगेट है तो वहीं से रिटर्न हो जाओ। सेकंड है लेफ्ट में कब जाना है, राइट में कब जाना है, या फिर लेफ्ट को डिस्कार्ड कब करना है, राइट को डिस्कार्ड कब करना है। हमें सॉर्टेड का फायदा उठाना है। अब देखो ये वाला पार्ट सॉर्टेड है और ये वाला पार्ट अनसॉर्टेड है, देख रहे हो तुम। तो सॉर्टेड पार्ट का हम फायदा उठा सकते हैं, अनसॉर्टेड पार्ट का तो हम फायदा उठा ही नहीं सकते। हम क्या कह सकते हैं कि भाई देखो सॉर्टेड पार्ट का हम ऐसे फायदा उठा सकते हैं, हम कह सकते हैं भाई जो टारगेट है, हम कह सकते हैं भाई टारगेट है, क्या ये सॉर्टेड पार्ट में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, हम चेक कर सकते हैं। हम चेक कैसे कर सकते हैं कि ये पार्ट सॉर्टेड है, तो हम पता है क्या चेक कर सकते हैं, हम ये चेक कर सकते हैं कि क्या जो ये टारगेट है वो स्टार्ट से बड़ा होना चाहिए, वो स्टार्ट से बड़ा होना चाहिए या फिर स्टार्ट के बराबर होना चाहिए। और साथ साथ में एंड एंड मैं लिख देता हूं यहां पर, जो टारगेट है वो बड़ा होना चाहिए या फिर बराबर होना चाहिए स्टार्ट के, एंड एंड वो छोटा होना चाहिए मिड से, जो टारगेट है वो छोटा होना चाहिए मिड से। अब तुम कहोगे कि यहाँ पर मैंने इक्वल टू क्यों नहीं लगाया, भाई यहाँ पर इक्वल टू इसलिए नहीं लगाया क्योंकि भाई अगर मिडल आंसर होता तो हम पहली कंडीशन से ही रिटर्न हो जाते, ठीक है। अच्छा अब ये कैसे पता लगाएंगे, सबसे पहला पॉइंट तो आपके दिमाग में यही आना चाहिए ना कि ये वाला लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड कैसे है। लेफ्ट वाला पार्ट हम ऐसे सॉर्टेड कह सकते हैं कि जब हमारे पास जो स्टार्ट है, जब जो हमारे पास स्टार्ट है, element at the start is lesser than equal to mid, जब वो lesser than equal to mid होगा तब लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड होगा, एल्स पार्ट में राइट वाला पार्ट सॉर्टेड होगा। दोनों में से एक ना एक पार्ट तो सॉर्टेड होगा ही होगा। तो यहाँ पर हम लगा सकते हैं कि जब स्टार्ट वाला लेसर देन इक्वल है मिड के तो लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है, लेफ्ट वाले पार्ट में भी लेफ्ट वाला पार्ट सॉर्टेड है तो लेफ्ट वाले पार्ट में आंसर जब हो सकता है जब टारगेट लेसर, जब target greater than equal to start है and and target lesser than mid है। अगर ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई करती है तो हम क्या करेंगे, राइट पार्ट को डिस्कार्ड कर देंगे और एंड क्या हो जाएगा, मिड माइनस वन हो जाएगा, अगर ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई करती है तो। यदि ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करती है तो हमारा आंसर यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर तो नहीं है, ये कंफर्म हो गया, हमारा आंसर यहीं पर लाई करेगा, राइट साइड में लाई करेगा। हमारा आंसर कहाँ लाई करेगा, राइट साइड में ही लाई करेगा। तो राइट साइड में लाई करने के लिए हम स्टार्ट को कर देंगे मिड प्लस वन। अब यहाँ पर देखो वन तो इनके बीच में लाई नहीं करता है, मतलब ये वाली कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हुई, तो हम क्या करेंगे, स्टार्ट को कर देंगे मिड प्लस वन, तो स्टार्ट यहाँ पर आ गया। सिमिलरली एल्स वाली कंडीशन क्या होगी, एल्स वाली कंडीशन ये होगी अगर मेरा एरे है वन टू थ्री फोर और यहाँ पर आ गया फाइव सिक्स, ये वाला एरे ऊपर लिया था क्या हमने, हाँ ये वाला एरे। अब देखो यहाँ पर हमारे पास स्टार्ट आ जाएगा, यहाँ पर हमारे पास मिड आ जाएगा, यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा एंड। ठीक है, अब आप देखो क्या जो स्टार्ट है वो लेसर देन इक्वल है मिड के, नहीं है, तो ये वाला पार्ट तो सॉर्टेड नहीं है, ये वाला पार्ट तो सॉर्टेड नहीं है, जो हमारा सॉर्टेड पार्ट है वो ये वाला पार्ट है सॉर्टेड। तो हमारा हमारा इस वाले पार्ट में आंसर कब हो सकता है, हमारा इस वाले पार्ट में आंसर तब हो सकता है जब टारगेट जो है वो बड़ा हो मिड से एंड एंड टारगेट जो है वो छोटा हो बराबर हो एंड के। अगर ये कंडीशन है तो के मैं थ्री ले लेता हूं, तो अब ये थ्री इस वाली कंडीशन को मैच करता है, तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट पार्ट को डिस्कार्ड कर देंगे और स्टार्ट कहाँ जाएगा, मिड प्लस वन, स्टार्ट यहाँ पर आ जाएगा। अगर ये वाली कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं होती तो हम राइट पार्ट डिस्कार्ड कर देंगे और हम लेफ्ट की तरफ आ जाएंगे, एंड क्या हो जाएगा, मिड माइनस वन हो जाएगा। तो बेसिकली यही तीन कंडीशन से मैं अपना कोड लिखने वाला हूं। तो फटाफट से चलते हैं, इसका कोड लिखते हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे जीरो से, जो एंड है मेरा वो रहेगा मेरे पास नम्स डॉट लेंथ पर। जैसे हम Binary Search लगाते हैं वैसे ही लगा रहे हैं हम यहाँ पर। While start is lesser than equal to end जब तक रहेगा, फिर हम मिडल निकालेंगे, मिडल एलिमेंट निकालेंगे। मिडल एलिमेंट कैसे निकालेंगे, start plus end divided by two. फिर हम देखेंगे कि अगर तुम मिडल एलिमेंट हो तो यहीं से रिटर्न कर जाओ, अगर तुम मिडल एलिमेंट हो, अगर टारगेट मिडल एलिमेंट है तो यहीं से रिटर्न कर जाओ, रिटर्न कर दो मिड को। अदरवाइज पूरा पूरा एरे आइटरेट होने के बाद अगर तुम रिटर्न नहीं होते हो तो माइनस वन रिटर्न करना है। एल्स if, अब मैं ये देख रहा हूं, मैं ये सेकंड वाली कंडीशन देख रहा हूं। सेकंड वाली कंडीशन में मुझे डालना है कि स्टार्ट अगर लेसर देन इक्वल है मिड से तो लेफ्ट पार्ट सॉर्टेड है। तो अगर nums of start lesser than equal है नम्स ऑफ मिड के, तो इसमें कौन सी पार्ट सॉर्टेड है, left part is sorted. Else part में कौन सा पार्ट सॉर्टेड है, राइट पार्ट is sorted.
ठीक है, अब मेरे को देखना है क्या लेफ्ट पार्ट में मेरा आंसर लाई कर रहा है, तो लेफ्ट पार्ट में अगर मेरा आंसर लाई कर रहा है, अगर लेफ्ट पार्ट सॉर्टेड है तो हम देख सकते हैं कि लेफ्ट पार्ट में आंसर लाई कर रहा है नहीं कर रहा है, इसकी मदद से। तो मैं लिख दूंगा कि if target is greater than equal to nums of start and and target is lesser than and and target is lesser than nums of mid, तो मैं क्या कर दूंगा, इसका मतलब क्या है, answer is present in left part, कि आंसर लेफ्ट पार्ट में प्रेजेंट है। So we discard the right part. Answer जब लेफ्ट साइड में प्रेजेंट है, राइट पार्ट को डिस्कार्ड कर दो, तो एंड को खिसकाओ, तो एंड पता है क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा मिड माइनस वन। अदरवाइज अगर हमारा आंसर लेफ्ट साइड में प्रेजेंट नहीं है तो हमारा आंसर कहां पर प्रेजेंट होगा, हमारा आंसर राइट पार्ट में प्रेजेंट होगा, सिंपल। तो हम क्या करेंगे, स्टार्ट को लाएंगे मिड प्लस वन पर। सिमिलरली हम यहां पर कहेंगे अगर राइट पार्ट सॉर्टेड है, राइट पार्ट सॉर्टेड है और ये वाली कंडीशन मीट कर रही है तो राइट पार्ट में हमारा आंसर है। मतलब कि अगर वो टारगेट बड़ा होना चाहिए, किससे बड़ा होना चाहिए, नम्स ऑफ मिड से, and and target lesser than equal होना चाहिए नम्स ऑफ एंड से। अगर ऐसा है तो हमारा आंसर राइट पार्ट में प्रेजेंट है, क्योंकि यहाँ पर राइट पार्ट सॉर्टेड था और ये राइट पार्ट की कंडीशन है, राइट पार्ट सॉर्टेड है, तो राइट पार्ट सॉर्टेड है तो हम किसको डिस्कार्ड करेंगे, लेफ्ट पार्ट को डिस्कार्ड करेंगे, तो स्टार्ट हो जाएगा मिड प्लस वन। अदरवाइज हमारे पास लेफ्ट पार्ट सॉर्टेड है तो यहाँ पर एंड हो जाएगा मिड माइनस वन। तो यहाँ पर मैं इसको छोटा कर देता हूँ, आप कोड को एक बार ही देख लीजिए आराम से, काफी ज्यादा आसान कोड था। एल्स if में ये क्या है, लेफ्ट पार्ट सॉर्टेड है, लेफ्ट पार्ट सॉर्टेड है तो हमने देख लिया लेफ्ट पार्ट में हमारा आंसर लाई कर रहा है तो राइट पार्ट को डिस्कार्ड करो, अदरवाइज लेफ्ट पार्ट को डिस्कार्ड करो। सिमिलरली यहाँ पर एल्स में हमारे पास राइट पार्ट सॉर्टेड है, क्योंकि एक ना एक पार्ट सॉर्टेड होगा ही होगा। राइट पार्ट सॉर्टेड है तो हम देख सकते हैं कि राइट पार्ट में हमारा आंसर लाई कर रहा है, कर रहा है तो लेफ्ट पार्ट को डिस्कार्ड करो, अदरवाइज राइट पार्ट को डिस्कार्ड करो। तो यहाँ पर हमारे पास ये सिंपल सा कोड हो चुका है, इसको रन करके देखते हैं और इसको फिर सबमिट करके देखते हैं। तो यहाँ पर ये रन हो रहा है, सबमिट करके देखते हैं कि ये सबमिट हो रहा है या फिर ये सबमिट नहीं हो रहा है। तो ये सबमिट हो रहा है। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लॉग एन है, Binary Search ही लग रही है यहाँ पर, थोड़ा सा मॉडिफाई वर्जन लग रहा है। आपको मैथमेटिकल अगर प्रूफ जानना है कि Binary Search की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लॉग एन कैसे है तो आप प्रीवियस वीडियो चेक कर सकते हैं, जिसमें मैंने सिंपल Binary Search और उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को मैथमेटिकली प्रूफ किया है। आज की वीडियो पसंद आती है तो आज की वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलो मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।